हेलो जी, नमस्ते, Jai Shri Ram आप सभी को। तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज है अयोध्या में राम मूर्ति की स्थापना, तो उसी उपलक्ष्य में घर में बन रहा है कुछ स्पेशल। यहाँ पे तो गूंद रही हूँ आटा और kheer के लिए मैंने चढ़ा दिए कुकर में चावल। तो अभी मैं पूरियों का आटा गूंद रही हूँ, उसमें अजवाइन डाल करके मैं अजवाइन वाली पूरियाँ बनेंगी। और आलू भी रख दिए हैं मैंने कुकर में बॉयल करने के लिए। और यहाँ पर थोड़ी सी चाय चढ़ा दी है सोनी जी के लिए। और ये देखिए कुकर में से मैंने चावल भगोने में डाल दिए थे, क्योंकि उसमें एकदम बॉयल अच्छे से हो गए थे और मैश हो गए अच्छे से, तो kheer जल्दी बन जाती है जब हम कुकर में चावल पकाते हैं। और ये आलू भी बॉयल हो गए हैं, तो आलू बॉयल हो गए तो मैं निकाल लेती हूँ अभी इन सब आलू को बाहर। और फिर इसी पानी में ना मैं क्या करूँगी, टमाटर को भी इसी में डाल के रख दूँगी ढक्कन लगा करके। इससे क्या होगा कि इसके छिलके ना उतर जाएंगे, जब छिलके मुंह में आते तो अच्छे नहीं लगते। तो इतने में आलू छीलूँगी, इतने क्या है टमाटर जो है हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे और उसके छिलके भी छील के निकाल के रख देंगे। अब ये देखिए मैं कुकर खोल रही हूँ, ये देखिए अभी भी पानी इतना गर्म है और इसमें से टमाटर निकाल लिए हैं और सब टमाटरों के छिलके ना फट गए हैं, एकदम टमाटर फट गए हैं, उनका छिलका फट गया। तो अब ये आराम से छिल जाएंगे। तो मैं तो अभी गरम गरम में उतार रही हूँ। तो मैंने छील के रख दिए सारे टमाटर। और अब मैं छोंकूँगी सब्ज़ी आलू की। तो आज आलू की सब्ज़ी भंडारे वाली बन रही है और पूरी बन रही है अजवाइन वाली। तो इसमें मैंने डाल दिया जीरा, तेल गर्म हो गया था। और बिना लहसुन प्याज की सब्ज़ी बन रही है भंडारे वाली। तो ये बना रही मैं मसाला, नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया, बेसिक मसाला डाल के इसको पानी में घोल दिया मसाले को। और अभी इसे डाल देंगे तेल में। पानी में घोल के डालते हैं तो मसाले हमारे जलते नहीं हैं, तो इसलिए पानी में घोल करके डालते हैं मसाले। तो अभी मसाला भुन रहा है हमारा, इतने हम आलूओं को फोड़ लेते हैं। और अभी इसमें डाल देंगे टमाटर। तो ये टमाटर मैंने इसी डाल दिए हैं, तो ये पक जाएंगे और अच्छे से, क्योंकि नमक पड़ा हुआ है मसाले में, तो उससे ये जल्दी गल जाएंगे।
और इसमें डाल दिया मैंने तीन चार हरी मिर्ची, तीन हरी मिर्चें बीच में से स्लिट कर दिए हैं। तो इसमें ना बिल्कुल भंडारे वाली जैसी सब्ज़ी का टेस्ट आएगा, जैसे भंडारे की सब्ज़ी होती है ना, बिल्कुल वही वाले टेस्ट आएगा। अभी देखिए सारे टमाटर एकदम अच्छे से मैश हो गए हैं। टमाटर को जब तक पकाने जब तक हमारे टमाटर अच्छे से मैश ना हो जाए, उससे क्या सब्ज़ी में हमारे गाढ़ापन आएगा और सब्ज़ी थिक बनेगी हमारी थोड़ी। ये देखिए मसाला हमारा कितना अच्छे से रेडी हो गया है। जितना मसाले को अच्छे से भुनोगे ना, उतना हमारा सब्ज़ी का टेस्ट बढ़ेगा। तो अभी जो आलू फोड़ के रखे हुए थे, वो सारे आलू इसमें डाल देंगे मसाले में और मसाले में अच्छे से चलाते हुए सब आलूओं को मिक्स कर लेंगे। तो ये सारे आलू इसमें मसाले में मिक्स हो जाएँगे और इसमें फिर हम डाल देंगे पानी। तो पानी इसमें हमने जाना ज़्यादा पानी नहीं डालना है, क्योंकि हमें इसकी जो ग्रेवी है ना थोड़ी थिक ही रखनी है, रसेदार नहीं रखनी, थोड़ी गाढ़ी रखनी है इसकी ग्रेवी हमें, ग्रेवी वाले बनाने। तो अभी इतना ही पानी डालेंगे जिससे कि मतलब अच्छे से पक जाए, मिक्स हो जाए पानी और टमाटर अच्छे से, सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अभी थोड़ी देर हम इनको पकाएंगे। बस पकाना क्या है, पानी पक जाए अच्छे से। और ये देखिए हमारा पानी अच्छे से पक गया, सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है, टमाटर भी, आलू भी और मिर्चें भी हमारी पक गई हैं इसमें। और अभी कटा हुआ जो धनिया रखा है मैंने वो डाल दिया है, इससे और भी अच्छा टेस्ट आएगा सब्ज़ी में। और अभी पक गई है हमारी सब्ज़ी, तो इसको रख देंगे उतार करके। और अब रख दिए मैंने कढ़ाई, कढ़ाई मैंने एक उस पर रखी थी, kheer पक गई थी तो कढ़ाई में रख दी, जिससे कि हमारा तेल अच्छे से पक गया था। तो ये पहली पूरी डाल दी हमने कढ़ाई के नाम की। और जब पूरियाँ सिकती हैं ना तो इसमें नाचती हैं तो मुझे तो बहुत अच्छी लगती हैं, जैसे कठपुतली की तरह पूरियाँ नाचती हैं ना तेल में। तो अभी तो भोग लगाने के लिए मैं बनाऊंगी, सेकूँगी पूरियाँ, क्योंकि ठंड काफ़ी हो रही है, इसलिए जब भी खाएंगे तो गरम गरम पूरियाँ सिकती जाएंगी। तो अभी मैं भोग लगाने के लिए लगा रही हूँ पूरियाँ। तो kheer भी रेडी हो गई हमारी और आलू की सब्ज़ी भी रेडी हो गई है। बस मैं पूरियाँ सेक रही हूँ। तो पूरियाँ सिक जाएंगी, उसके बाद थाली में लगा के अपने मंदिर में भोग लगा देंगे।
देखिए कैसी फूली फूली पूरियाँ बन रही हैं हमारी। तो ये पूरियाँ सिक गई है। और ये देखिए सब्ज़ी कितनी बढ़िया बनी है हमारी। कितना बढ़िया कलर आ रहा है। देखते ही मुंह में पानी आ रहा है देखते ही। और ये मैंने kheer भी रख दी है एक कटोरी में, एक कटोरी में सब्ज़ी और एक में लड्डू। तो बस भोग लगा दिया था मैंने और बना रही बाकी पूरियाँ खाने के लिए। तो सोनी जी खाएंगे अभी, तो उनके लिए सेक रही हूँ। क्योंकि ठंड में तो गरम गरम पूरियाँ ही अच्छी लगती है। क्या तेल रखा हुआ कढ़ाई में और आटा गूंदा रखा ही है, जब खाओ तभी बना लो, सीखने में कितनी देर लगती है। और पूरियाँ तो वैसे ही फटाफट सिक जाती हैं। तो ये देखिए गाइस, मैंने सेक लिए पूरियाँ खाने के लिए। तो ये सिक गई मेरी पूरियाँ। और आज ना मैंने मेकअप किया है, देखिए आँखों में आईलाइनर लगा। मुझे आईलाइनर का बहुत शौक है, तो मैंने ना ये ऑनलाइन मंगाए थे दो, ग्रीन और ब्लू। तो अभी ना मैं छत पर आ गई हूँ। छत पर ना इतना शोर हो रहा है, चारों तरफ राम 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 भजन चल रहे हैं। तो मैं धूप में धूप में बैठ कर ही खाऊंगी, मैं तो धूप में ले आई हूँ अपना। तो आ जाइए गाइस, आप भी खा लीजिए।